दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी लाल किताब चैनल पर, आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पिज़ा का सपना देखने का मतलब क्या होता है, अगर आप भी पिज़ा का सपना देखने का मतलब जानना चाते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कीजिए सपनों में पिज्जा का मतलब है कि आपका ऐसा चरित्र है जो अपने भीतर बकवास या संधर्श से जूज रहा है आपको अधिक लचीला बनने और समस्याओं को हल करना सीखना होगा या उन्हें मजाक के रूप में लेना होगा इससे आपको सामाजिक संबंधों में बहुत मदद मिलेगी एक सपने में एक पतली परत वाले पिज्जा का मतलब है कि आपका प्रियव्यक्ति आप पर विश्वास नहीं करता है जगडे चर्चाएं हो सकती है जो संबंधों को ठंडा करने और एक पक्ष के अलगाव की ओर ले जाती है यदि आप नींद में में से पूरा पिज्जा खा लेते हैं तो यहां आपके काम के प्रती अनादर को दर्शाता है आपका वरिष्ट एक कार्य करता के रूप में आपकी सराहना नहीं करता है आपके प्रयास और कार्य को नहीं देखता है और नहीं महत्व देता है एक पिज्जा जो अलग तरह से भरा हुआ है यह धन का प्रतीक है आपके पास जीवन से एक प्रस्ताव प्राप्त करने का अवसर होगा जहां सब कुछ ठाली में है पिज़ा पर थोड़ा एडन बड़े वित्तिय नुकसान का संकेत देता है अगर आप मींद में पिज़ा खाते हैं तो इसका मतलब उस समय आपकी लापरवाही और असंतुलन के कारण होने वाली बड़ी परेशानी और मुश्किले हो सकती है परेशानी और अवांचित परिणामों से बचने के लिए आपको अपनी कम्यों पर काम करने की जरूरत है प्रेरित करे और आशा को बहाल करे यदि सपने में पिज़ा का टुकड़ा मिट्टी में गिर जाए तो इसका मतलब है दूर देश से शुप समाचार मिलेगा आप से संपर्ग किया जा सकता है या मित्रों बटा रिष्टिदारों द्वारा दौरा किया जा सकता है यदि आप काम से सहकर्मियों के साथ सपने में पिज़ा साजा करते हैं तो आपको अनुचित हमलो और काम पर गप से सावधान रहना चाहिए अगर आप नींद में पिज़ा बनाते हैं तो रोमाचक रोमाच आपका इंतजार कर रही है आपके जीवन में नई चीजे आएंगी जो सकारात्मक है उदाहरन के लिए संभावित रोजगार यह बहुत छोटे नुकसान के साथ बड़ी समस्याओं को हल करने का प्रतीक भी हो सकता है